Hello everyone, welcome on Grasping Python. In this video we are going to discuss uh, transmission medium in computer networking. Grasping Python पर आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे different types of transmission medium, जहां पे हम बात करेंगे Guided Media और unguided media की, जिसमें हम बात करेंगे twisted pair cable, coaxial cable, optical fibre, infrared and radio waves, microwave signals and satellite communication की। तो सबसे पहले ट्रांसमिशन मीडियम हम शुरू करें उससे पहले एक कम्युनिकेशन मॉडल को हम डिस्कस करते हैं। कम्युनिकेशन मॉडल की अगर हम बात करें, सपोज कर लीजिए ये हमारा एक कंप्यूटर है या एक मशीन है जिसको हम सेंडर कह सकते हैं, it is our sender. दूसरा आपका ये मशीन है जिसको हम क्या कह सकते हैं, रिसीवर, या इसको हम क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर की हम बात करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्लाइंट हो जाएगा। हम इसको रिसीवर कह सकते हैं या इसको हम क्लाइंट कह सकते हैं। ये हमारा सेंडर हो गया या इसको हम कह सकते हैं सर्वर। अब इसमें क्या होता है कि अगर आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, इट मीन्स नेटवर्क में है, तो ये किसी ना किसी के थ्रू कनेक्टेड रहेंगे। तो ये क्या होगा आपका ट्रांसमिशन मीडियम। अब अगर हम बात करें इसके अंदर तो देखिए सबसे पहला कंपोनेंट्स आता है आपका सेंडर, जो मैसेज को सेंड करेगा। दूसरा आपका आता है रिसीवर, जो मैसेज को क्या करेगा, रिसीव करेगा। तीसरा कंपोनेंट आता है आपका मैसेज। मैसेज क्या हो सकता है आपका, इट कैन बी टेक्स्ट हो सकता है, फोटो हो सकता है, ऑडियो हो सकता है, वीडियो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। चौथा कंपोनेंट्स आ जाएगा आपका मीडियम, जिसके थ्रू आपका क्या होगा, मैसेज ट्रांसफर होगा from sender to receiver, right. और पांचवा कंपोनेंट्स आता है आपका प्रोटोकॉल, ठीक है। तो प्रोटोकॉल आपका क्या हो जाएगा, सेट ऑफ रूल्स हो जाएंगे जो इस कम्युनिकेशन मॉडल को मैनेज करने के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में हम बात करेंगे मीडियम की। अब मीडियम की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ से कोई भी मैसेज है आपका, वो मैसेज ट्रांसफर हो रहा है सेंडर से रिसीवर। जब सेंडर से रिसीवर मैसेज ट्रांसफर हो रहा है तो किसी ना किसी के थ्रू कोई ना कोई चैनल होगा जिसके थ्रू ये मैसेज ट्रांसफर हो रहा है। तो ये जो चैनल होता है ये क्या क्या हो सकता है वो हम यहाँ पे बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, transmission medium is a medium of data transfer over a network. अब यहाँ पे ये सेंडर हो गया, ये रिसीवर हो गया। फिजिकल लेयर के अंदर अगर हम डेटा ट्रांसफर करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये आपका मीडियम है, फिजिकल ट्रांसमिशन मीडियम, जिसके थ्रू आपका मैसेज ट्रांसफर हो रहा है। इट कैन बी केबल और एयर के थ्रू भी आपका मैसेज ट्रांसफर हो रहा है फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर। तो यहाँ पे बेसिकली जो ट्रांसमिशन मीडिया है इसको हम दो कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं। Guided Media होता है, सेकंड है आपका unguided media जिसको हम वायरलेस मीडिया भी कहते हैं। तो Guided Media और unguided media ये दो कैटेगरी के मीडियम होते हैं आपके ट्रांसमिशन मीडियम, जिसके थ्रू आपका क्या होता है, डेटा या इंफॉर्मेशन सेंडर से रिसीवर या रिसीवर से सेंडर की तरफ ट्रांसफर होता है।
अब यहाँ पे देखिए इस चार्ट में आपको क्लियर हो रहा होगा Transmission Media Guided Media जिसको हम वायर मीडियम कहते हैं, और unguided media means wireless media जिसके अंदर आपके आते हैं Infrared वगैरह जो भी होते हैं। अब Guided Media की अगर हम बात करें तो यहाँ पे केबल्स आपकी आ जाती है जिसके अंदर Twisted Pair Cable आती है, Coaxial Cable आती है और फाइबर ऑप्टिक्स या Optical Fiber Cable इसको हम कहते हैं। Twisted Pair Cable को अगर हम कैटेगराइज कर, करें तो अनसील्ड Twisted Pair और एक होता है आपका सील्ड Twisted Pair, फिर Coaxial Cable और Optical Fiber. Guided Media के बाद unguided media की अगर हम बात करें तो फ्री स्पेस होता है जिसमें आपका Infrared होता है, Radio Links होता है, Microwave Links हो सकता है या फिर Satellite Link होता है। अब इनको वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम Twisted Pair Cable की बात करें तो जैसा कि आप डायग्राम में दे रखे हैं, यहाँ पे जो कोर वायर्स होते हैं आपस में एक दूसरे के साथ ट्विस्ट होते हैं, तो इसको बोलते हैं Twisted Pair Cable. तो most popular networking network cabling इसको कहते हैं। Basis for the most internal office telephone wiring consist of two identical wire twisted along with each other, then twisting of wire reduce network error. These twists are done to reduce the uh, crosstalk. The number of pairs in a cable can be dependent on the types, किस टाइप की नेटवर्क है। अब यहाँ पे देखिए क्रॉस टॉक क्या होता है। जैसे फॉर एग्जांपल एक वायर आपका ये है और दूसरा वायर ये है, इससे भी आपका सिग्नल इधर से ट्रांसफर हो रहा है, इधर से सपोज कर लीजिए सिग्नल इस तरीके से ट्रांसफर हो रहा है, तो किसी पर्टिकुलर जगह पे क्या हो जाएगा, क्रॉस टॉक हो जाएगा। यहाँ पे दोनों केबल्स के सिग्नल्स आपस में क्या कर जाएंगे, ब्लेडिंग्स हो जाएगी उनकी, मतलब क्रॉस कर जाएंगे। तो इस चीज को बोलते हैं क्रॉस टॉक। तो अब क्या कर दिया हमने, इनको ट्विस्ट कर दिया है। तो ट्विस्ट कर देने के बाद क्या होगा कि ये जो वायर्स होंगे इनके अंदर जो ये आपका नेटवर्क जो एरर है, आपका क्रॉस टॉक है, वो नहीं हो पाएगा और इससे हमारे सिग्नल की क्वालिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। आगे हम बात करें types of twisted pair cable. There are two types of twisted pair. One is unsealed twisted pair cable, it is also known UTP, and sealed twisted pair cable, it is also known STP. Okay, आगे चलते हैं। एडवांटेज की अगर हम बात करें तो सिंपल है, फ्लेक्सिबल है, लो वेट है, इनएक्सपेंसिव है, कनेक्ट हम इजीली कर सकते हैं, देन इसके बाद इजीली इंस्टॉल और मेंटेन कर सकते हैं। अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो इनकैपेबल फॉर लॉन्ग डिस्टेंस है, unsuitable for long distance and support maximum data rate 1 Mbps without conditioning and 10 Mbps with conditioning. ये इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज है। आगे अगर हम यूटीपी की बात करें, अनसील्ड Twisted Pair की केबल की हम बात करें तो use for variety of electronic communication available in the following category, category one, category two, category three, category four, category five. अब इनकी स्पीड की अगर हम बात करें तो कैटेगरी वन हम यूज करते हैं वॉइस grade communication only, no data transmission, telephone line के अंदर इसको यूज करते हैं। कैटेगरी टू के अंदर data grade transmission up to four M B P S, फिर ten M B P S, sixteen M B P S and hundred M B P S तक हम इसको यूज करते हैं। तो डिस्टेंस वाइज स्पीड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो कैटेगरी वन की स्पीड लो होती है और कैटेगरी फाइव की स्पीड क्या होती है, हाई होती है। एस टी पी की अगर हम बात करें तो each pair sealed individually which protect it from the external interface. Maximum limit होती है आपकी हंड्रेड मीटर्स तक। Offer great protection than UTP, heavier than heavier and costly, uh, costly than uh, UTP, required proper grounding at both ends. ये आपके एग्जांपल्स डायग्राम में देख रहे होंगे तो ये आपके होते हैं। एस टी पी का एग्जांपल देखेंगे तो जो हर एक जो Twisted Pair Cable है वो आपस में क्या होगी आपकी, आ, इसको हम कह सकते हैं सील्ड हो रखा है यहाँ पे, और ये होते हैं unsealed twisted pair cable. Next आता है आपका Coaxial Cable. Coaxial Cable की अगर हम बात करें तो डायग्राम के अंदर देखा होगा, और जो आपके डिश टीवी होते हैं उसके अंदर भी आप लोगों ने देखा होगा इस तरीके की केबल यूज करते हैं, जिसके अंदर एक कॉपर वायर है, उसके ऊपर एक इंसुलेटर है, जिसके ऊपर कॉपर का मैस है, फिर उसके ऊपर आउटसाइड इंसुलेशन है। तो ये जो डायग्राम दिखाई दे रहा है ये आपकी जो डिश टीवी होती है वहाँ पे हम लोग इसको यूज करते हैं केबल डिस्ट्रीब्यूटर्स में। तो ये आपकी Coaxial Cable होती है। The copper conductor, insulation layer of plastic form, shield of wire mesh tube and metallic foil, outside uh, outer shield is tough plastic, has high speed electronic properties होता है, suitable for high communication, widely used for telephone signals, uh, television signals, sorry, used for building security system, transport multi-channel television signals around metropolitan area. कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे भी आपका टीवी के जो सिग्नल्स होते हैं या सीसीटीवी के लिए जो हम लोग यूज करते हैं वहाँ पे हम इसको यूज करते हैं Coaxial Cable को। क्लियर हुआ? नेक्स्ट इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज की अगर हम बात करें तो better data transmission than twisted pair cable, use as a source of share cable network, use for broadband transmission, higher bandwidth up to 400 Mbps। Disadvantage की अगर हम बात करें तो कह रहा है single cable failure can be take down an entire network, expensive होता है, not compatible with the twisted pair cable. जहाँ पे Twisted Pair Cable यूज होती है वहाँ पे हम इसको यूज नहीं कर सकते। जैसे अगर आपको लैन से कनेक्ट करना है अपने सिस्टम को तो वहाँ पे आप ये यूज नहीं कर सकते। आगे अगर हम बात करें Optical Fiber Cable की, जैसा कि आपको डायग्राम के अंदर दिखाई दे रहा है, इसके अंदर आपका लाइट रे होगा, कोर होगा, क्लैडिंग होगा, प्लास्टिक कोटिंग होगी, जिसके अंदर आपका ये सारी चीज़ें होती है। अब इसमें जो भी डेटा ट्रांसफर करते हैं वो लाइट की फॉर्मेट में होता है। तो use electrical signal to transmit data, use light, light only move in one direction. For two-way communication to take place, a second connection must be made between the two devices. An optical fiber has following part: core होता है, क्लैडिंग होता है, प्रोटेक्टिव कोटिंग होता है। कोर आपका ग्लास का बना होता है और प्लास्टिक का होता है, through which light can be travel.
जो क्लैडिंग होता है covering of the core that reflects light back to the core and protect the cable from damage and moisture. आगे अगर एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करें तो सिक्योर ट्रांसमिशन हो गया, लो अटेंशन हो गया, नो ईएमआई इंटरफेस हो गया, वेरी हाई ट्रांसमिशन कैपेसिटी हो गया, use for broadband transmission and possible to mix data transmission channels with channel for telescope and TV. Disadvantage की बात करें तो एक्सपेंसिव हो गया, difficult to connect to fibre हो गया, हार्ड टू इंस्टॉल हो गया, नॉइस एक्सेप्शंस, कनेक्शन लॉस और डिफिकल्ट टू रिपेयर, ये इसके डिसएडवांटेज है। अब यहाँ तक हम लोगों ने डिस्कस किया है Guided Media की। तो देखिए यहाँ से आपको क्या होता है, एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन पूछता है एडवांटेज और डिसएडवांटेज, तो ये मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया है एडवांटेज और डिसएडवांटेज, ठीक है। आगे अगर हम बात करें तो माइक्रोवेव लिंक्स की अगर हम बात करें तो ये आपके होते हैं unguided media. Unguided media means जिसके अंदर एयर के थ्रू या वैक्यूम के थ्रू, वाटर के थ्रू कम्युनिकेट हो रहा है, कोई फिक्स डेडिकेटेड लाइन नहीं होती है। तो माइक्रोवेव लिंक्स जो होता है use for long distance communication for that high towers are built and microwave antennas are put on their top, जैसा कि डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है। Microwave transmission consist of transmitter, receiver and atmosphere. Transmitter होगा, रिसीवर होगा और एटमॉस्फेयर जिसके थ्रू आपका सिग्नल क्या करेगा, ट्रांसफर कर होगा। Frequency range up to 300 megahertz to 300 gigahertz तक होता है। The sending and receiving antennas have to be align with each other. जब तक आप इनको अलाइन नहीं करेंगे तब तक आपका डेटा कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। आगे अगर हम बात करें लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन होता है, मतलब एक स्ट्रेट लाइन के अंदर कम्युनिकेशन होता है, इसीलिए हमें एंटीनाज को क्या करना पड़ता है, अलाइन करना पड़ता है। एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करें तो इनएक्सपेंसिव होता है, फ्री फ्रॉम लैंड एक्विजिशन होता है, provide easy to communicate for the different territory होता है, ability to communicate over ocean ये आपका होता है। डिसएडवांटेज की हम बात करें इनसिक्योर कम्युनिकेशन होता है, रिड्यूस सिग्नल स्ट्रेंथ होता है, सस्टेबल वेदर इफेक्ट होता है, लिमिटेड टू बैंडविड्थ होता है and high cost of implementation and maintenance इसके डिसएडवांटेज है। Infrared वेव्स की अगर हम बात करें तो these waves are use for short range communication approximate 5 metre in a variety of wireless communication, monitoring and control application. Home entertainment, remote control device, cordless mouse and intrusion detectors are some of the device that use infrared communication. Example में आपको दे रखा है Infrared कम्युनिकेशन का, जो टीवी का रिमोट दे रखा है वो। एडवांटेज की बात करें तो it is a line of sight transmission, therefore information pass to one device is not leak to another device. No government licence is required for the use. Disadvantage की अगर हम बात करें तो it is a line of sight transmission, therefore at a time only two device can be communicate.
The wave do not cross any solid object in between. Performance drop with the longer distance. ये इसके डिसएडवांटेज है। आगे अगर हम बात करें Satellite Link की, अगर हम बात करें तो satellite link are use for very long distance wireless communication which may range from uh, intercity to intercontinental. The satellite system is very expensive, but its area coverage and fringe benefits com uh, compensate the expenses. Disadvantage की अगर हम बात करें तो satellite cover large area of sorry advantage की अगर हम बात करें तो लार्ज एरिया कवर कवर हो रहा है। Since communication over a very long distance is possible the become the commercial attractive option. Disadvantage की अगर हम बात करें तो this system is expensive, required legal permission. अब यहाँ पे सैटेलाइट कम्युनिकेशन का अगर आप एग्जांपल देखेंगे तो एक एंटीना होगा जो किसी टावर पे लगा होगा, वो आपका अपलिंक होगा और एक आपका डाउनलिंक होगा, जिसके थ्रू क्या होता है कम्युनिकेशन आपका होता है। लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए हम इसको यूज करते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन, राइट। आगे अगर हम बात करें तो रेडियो वेव की, रेडियो वेव जैसा कि आप लोगों के जितने भी एफएम वगैरह जो यूज़ हो रहे हैं उसके अंदर आप लोग इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो डायग्राम में आपको बता भी रखा है कि किस तरीके से आपके सिग्नल्स ट्रांसफ़र हो रहे हैं यहाँ पे। There are a wide they are widely use for communication both indoor and outdoor. Cordless phone, amplitude modulation and frequency modulation, radio wave broadcast, uh, garage door openers etcetera are the example of radio wave transmission. Radio wave transmission की बात करें तो relatively inexpensive than the wire media. It offer ease to communication over the difficult territory and these waves are omnidirectional, मतलब ये कहीं से भी मूव कर जाते हैं। So the transmission transmitting and receiving antenna need not be received, right. फिर डिसएडवांटेज की अगर हम बात करें तो ये कह रखा है कि the transmission media can be interfere with by motor और other electrical equipment. Permission from concern authorities required to use of radio wave transmission and less secure mode of transmission. तो ये था हम लोगों के डिफरेंट टाइप्स के कम्युनिकेशन मीडियम, जिसमें हमने Guided Media और unguided media की बात की। एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन बन बन जाता है कि अगर आप एक कंट्री के अंदर है और दूसरी कंट्री के अंदर आप कम्युनिकेट करना चाहते हो तो आप कौन सा मीडियम यूज करोगे, तो उस केस में हम यूज करेंगे वायरलेस के अंदर सैटेलाइट कम्युनिकेशन हम यूज करेंगे। दूसरी अगर हम बात करें एक कंट्री के अंदर आप एक सिटी के अंदर से दूसरे सिटी के अंदर कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, तो कौन सा मीडियम यूज़ करोगे विद हाई स्पीड कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे आपका Guided Media और उसमें भी आप क्या यूज़ करोगे, Optical Fiber यूज़ कर लोगे, राइट। तो ये क्वेश्चन भी एक चार नंबर का लॉन्ग आंसर का क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। जहाँ पे केबल कनेक्शन पॉसिबल है तो फिर कौन सा मीडियम यूज़ करोगे, जहाँ पे केबल कनेक्शन पॉसिबल नहीं है तो कौन सा मीडियम यूज़ करोगे, वो सारा मैंने यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस किया है, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। सबको शिक्षा अच्छी शिक्षा हमारा मोटो है।
वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करके बताइए। आपके लाइक शेयर कमेंट्स हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। और अगर आप वीडियो को यूज़फुल समझते हैं अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और अगर यूट्यूब चैनल ग्रास्पिंग Python आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास की जो कंप्यूटर साइंस का कंप्लीट सिलेबस, पेपर पैटर्न सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। तो जय हिंद, जय भारत, बने रहिए हमारे चैनल ग्रास्पिंग Python के साथ। धन्यवाद।